अब देखेंगे कि Water ATMs में पासवड कैसे एंटर होता है अभी हम एक्जाम गल के लिए Coin Water ATM का दिखा रहे हैं लेकिन यही सेम प्रोसेस Card वाले ATM में या Card Plus Coin वाले ATM में भी होती है तो इसके लिए सबसे पहले सेटिंग का जो स्विच है वो प्रेस करके रखें जब तक डिस्प्ले के उपर एंटर पासवड नहीं आता एंटर पासवड आने के बाद जो दो नंवर का स्विच एइंकृ consideration उसके बाद तीन नंवर का स्विच है शिफ्ट और चार नंवर का स्विच हैं एंटर टो इंप्रीस का जो बटन हे उस से नंबर इंप्रीस होते जैसे आप यहाँ पर देखोगी तो हमारा by default जो password होता है वो 1, 2, 3, 4 होता है तो मैंने first location पर one कर दिया है उसके बाद shift से second location पर जाईए वहाँ पर two कीजे फिर shift से third location पर जाईए वहाँ पर three कीजे फिर shift से fourth location पर जाईए वहाँ पर fourth कीजे और उसके बाद enter press कीजे enter press करने के बाद वो setting के अंदर चला जेगा अगर आपने गलट password डाला है तो वहाँ पर वो invalid password देखाएगा और आप फिर से एक बार password डालने की कोशिश कीजे